Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का एक और न्यू चैप्टर, एक और फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिस चैप्टर का नाम है chapter number 16 Surface Area and Volume। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का पहला Lecture यानी Lecture नंबर 1 की शुरुआत करेंगे। एंड आपको बता दें बेसिकली कि हम लोग पहुंच चुके हैं हमारे सिक्सटीन्थ चैप्टर की तरफ, यानी कि ये एक चैप्टर और इसके बाद और एक चैप्टर बचा है, यानी कि सिर्फ दो चैप्टर्स बचे हैं आपके 8 के मैथ्स के सिलेबस में। तो पूरी कोशिश करूंगा कि एक डेढ़ हफ्ते के अंदर आपका पूरा का पूरा जो सिलेबस होगा वो टोटली कंप्लीट हो जाएगा, तो आपका मैथ्स कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि सेवन्थ मैथ्स का ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, आपका भी कुछ ही दिन में कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का Lecture की शुरुआत करते हैं। इसके पहले चैप्टर नंबर 15 एरिया हमने टोटली कंप्लीट किया था। अगर आपने नहीं देखा है वीडियोस तो आप जाके हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में और वीडियो सेक्शन में आप कहीं पे भी जाओगे आपको मिल जाएगा वहां पे 8 के मैथ्स के लेक्चर्स वीडियो, जो भी आपको देखना है वहां पे आप चेक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात, ये चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है इसके बारे में क्विक यहां पे फटाक से बताऊंगा। चैप्टर नंबर 16 नाम है Surface Area। तो बेसिकली बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे आपने नाम सुना होगा स्क्वायर का, रेक्टेंगल का, ये जो शेप होते हैं वो टू डी शेप होता है, यानी टू डायमेंशनल होते हैं, ठीक है। लेकिन उसको अगर थ्री डी में हम लोग देखेंगे तो वो कैसा दिखेगा? जो रेक्टेंगल होगा वो हमें एक बॉक्स दिखेगा, यानी क्यूबॉइड दिखेगा। तो क्यूबॉइड क्या होता है, क्यूब क्या होता है, उसके Surface Area कैसे निकाला जाता है, उसके Volume कैसे निकाला जाता है, ये सभी चीज हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। उसी के साथ हम लोग उसके फॉर्मूला बताएंगे, फॉर्मूला के हेल्प से सभी चीज कैलकुलेट करना आप सभी को बताने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक देखना। सबसे पहली बात, आज हमें दो से तीन चीज की बात करनी है। मैं सबसे पहले आपको सीधा सीधा फॉर्मूला बताता हूं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्यूबॉइड की, ठीक है। तो what do you mean by cuboid, इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। सभी को पता है, जैसे मैंने बोला कि अगर कोई एक रेक्टेंगल है, ठीक है, for example this is my rectangle, ये टू डायमेंशनल है, टू डी में दिख रहा है आपको, लेकिन वो थ्री डी में दिखेगा तो कैसा दिखेगा, ये पूरा एक बॉक्स जैसा आपको बनता हुआ जो है वो दिखाई देगा, ठीक है। ये पूरा ऐसा आपको लगभग ये पूरा एक बॉक्स जैसा बनता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, क्यूबॉइड हो जाएगा। क्यूबॉइड को एक और नाम से जाना जाता है बॉक्स, ठीक है, बॉक्स भी बोलते हैं उसको कभी कभी। कोई डिब्बा होता है ना रेक्टेंगल शेप का, आपने देखा होगा आपके घर में कुछ पैकिंग मटेरियल होते हैं, कुछ सामान पैक किया हुआ रहता है, बॉक्स होते हैं, वो सभी चीज हमारा क्या होता है, क्यूबॉइड या फिर बॉक्स होता है। तो इसके दो फॉर्मूले हमें पढ़ने हैं क्यूबॉइड में। सबसे पहला हम लोग पढ़ेंगे टोटल Surface Area, ये आपको याद रखना है। तो total Surface Area of cuboid, cuboid भी बोल सकते हैं, बॉक्स भी आप बोल सकते हैं, जो आपको इच्छा होगा आप बोल सकते हो। तो total Surface Area of cuboid या फिर बॉक्स की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो यहां पे एक फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है, that is 2 multiply by L B plus B H plus L H, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। तो 2 multiply by L B plus B H plus L H, ये आपको याद रखना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। इसमें आपको करना क्या है, देखो 2 multiply by L B, L का मतलब होता है लेंथ, यानी कि ये जो बॉक्स होगा इसका एक लंबाई होगा एल, ठीक है, ये जो बॉक्स होगा इसका एक चौड़ाई होगा बी और इसका एक हाइट भी होगा एच, यानी length multiply by breadth multiply by height अगर कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ये पर्टिकुलर फॉर्मूला मिल जाएगा जिसका नाम है total surface area of cuboid of the box, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, इसी में एक और फॉर्मूला आपको पढ़ना है, total surface area of cuboid तो आपने पढ़ लिया, लेकिन एक और चीज होता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है इस चीज का, जो कि है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड, तो क्यूबॉइड का जैसे बॉक्स है, अगर उसका आपको वॉल्यूम निकालना है, कोई भी आपको अगर पूछता है कि बेटा इसका वॉल्यूम निकाल के दिखाओ, ठीक है, तो वॉल्यूम अगर आपको निकालना है तो ये जो भी बॉक्स होगा इसका वॉल्यूम की अगर मैं बात करूं तो क्या हो जाएगा कि ये जो लेंथ होगा, ये जो ब्रेड्थ होगा, ये जो हाइट होगा, ये तीनों को अगर आपस में मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो हमें क्या मिल जाएगा, एक तरीके से वॉल्यूम मिल जाएगा किस चीज का, क्यूबॉइड का। तो क्या हो जाएगा यहां पे, that is L multiply by B multiply by H, यानी कि length multiply by breadth multiply by height, ये दो फॉर्मूले हो जाएंगे हमारे किस चीज के, क्यूबॉइड के। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और यही फॉर्मूले के बेस पे आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। कभी-कभी आपको पूछता है कि calculate the total surface area of cuboid या फिर बॉक्स, कभी आपको क्वेश्चन पूछेगा calculate the volume of the cuboid, ये दो से तीन चीज आपको हमेशा से पूछेगा, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और दो से तीन चीज आपको यहाँ पे बताना है मुझे, ओके। तो यहां पे ये दो क्यूबॉइड की बात हो गई, सेम उसी प्रकार आप देखोगे तो और दो चीज हमें पढ़ना है। ये तो क्यूबॉइड की बात हो गई, क्यूब का हमें पढ़ना है, तो क्यूब का भी सेम इसी प्रकार total surface area of cube पढ़ेंगे और वॉल्यूम ऑफ क्यूब पढ़ेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो फॉर्मूला पढ़ने के बाद सीधा सीधा मैं आपको लेके चलूंगा प्रैक्टिस सेट के ऊपर। तो इसको फटाफट से रफ कर लेते हैं एंड फिर आपको बताता हूं कि किस प्रकार हम लोग क्यूब, जिसको हम लोग बोलते हैं एक स्क्वायर का थ्री डायमेंशन, तो उसको भी हम लोग कैसे निकालेंगे वो भी हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं फटाफट से, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप ध्यान से देखोगे तो हर एक चीज आपको यहाँ पे क्लियर होता हुआ नजर आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं क्यूब की, तो क्यूब किस प्रकार होता है, अगर हम देखेंगे यहाँ पे क्यूब की, तो क्यूब जो होता है बेसिकली एक बॉक्स होता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये समझ लो एक बॉक्स है, आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है। तो अगर ये बॉक्स को मैं थ्री डी बना दूं, ठीक है ना, इस प्रकार जो है बॉक्स को मैं क्या कर दूंगा, थ्री डी बना दूंगा। ये आपको नजर आ रहा है कि नहीं, आई डोंट नो, बट यहाँ पे मैं फिर से बनाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। मैं मार्कर से चेंज कर देता हूँ, फिर हम लोग यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ध्यान से देखो, फॉर एग्जाम्पल ये मेरा एक बॉक्स है, ठीक है, ये मेरा एक बॉक्स है। यहाँ पे अगर मैं क्या करता हूँ, इसको थ्री डायमेंशनल बना देता हूँ, ठीक है। जैसे कि आपने रूबिक क्यूब खेला होगा, वो क्यूब होते हैं ना, थ्री बाई थ्री के कलर्स होते हैं, उसको आपको अपना सॉल्व करना होता है, ठीक है। वो क्यूब को सॉल्व करने के लिए सेम इसी प्रकार वो दिखता है, तो ये चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, क्यूब बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक तरीके से सिंपल सा क्या होता है, एक डिब्बा होता है, एक तरीके से बॉक्स आप बोल सकते हो। लेकिन इस चीज में क्या होता है, क्यूब में आप अगर आप बोलोगे तो बॉक्स जो होता है ये एकदम स्क्वायर शेप में होता है, और क्यूबॉइड में क्या होता है, क्यूबॉइड में आपका जो शेप होता है ना वो थोड़ा रेक्टेंगल शेप का होता है। ये दोनों में फर्क है, बस ये दोनों फर्क आप याद रखोगे ना दोस्तों, हर एक चीज आपको क्लियर हो जाएगा, ओके।
तो ये चीज उम्मीद करता हूं कि आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा हेडिंग जो चल रहा था दोस्तों, यहाँ पे सेकंड ऑब्जेक्ट था हमारा क्यूब, ठीक है ना। फर्स्ट हमने क्यूबॉइड देखा, दूसरा जो चीज था हमारे लिए वो था क्यूब। तो क्यूब जो हम लोग देख रहे थे इसके भी दो फॉर्मूले आपको स्टडी करने हैं, ठीक है। क्या स्टडी करने हैं दो फॉर्मूले? यहाँ पे सबसे पहला चीज हम लोग क्या पढ़ेंगे, total surface area of cube. Okay, तो total surface area of cube की अगर मैं बात करूं क्या हो जाएगा total surface area of cube. यहां पे एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, जैसे ये क्यूब है तो क्यूब क्या होता है, स्क्वायर का ही थ्री डी शेप होता है, यानी कि हर एक साइड जो होते हैं वो सेम होते हैं, यानी कि ये भी लेंथ होगा तो ये भी एल होगा और हाइट भी उसका एल होगा, यानी कि सब के सब साइड क्या होते हैं सेम होते हैं। तो अगर मुझे Surface Area of cube निकालना है तो डायरेक्टली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक फॉर्मूला है, कितने साइड होते हैं यहाँ पे छह साइड होते हैं, मल्टीप्लाई बाय एल स्क्वायर कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा total surface area of cube, यानी कि फॉर्मूला बन गया total surface area of cube is equal to six L square. और वही अगर मैं एक और फॉर्मूला जो है हमारा that is volume of cube की अगर मैं बात करूं, ठीक है ना, volume ऑफ क्यूब, तो volume ऑफ क्यूब क्या हो जाएगा हमारा, volume ऑफ क्यूब क्या हो जाएगा, एक और फॉर्मूला है इसको निकालने के लिए जिसका नाम है एल क्यूब, ठीक है, यानी कि जो भी लेंथ रहेगा उसको L multiply by L multiply by L यानी एल क्यूब कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये दो टोटल चार फॉर्मूले हमने देख लिए। सबसे पहला क्यूबॉइड का टोटल Surface Area, फिर Volume, उसके बाद हमने क्यूब का टोटल Surface Area and उसका Volume. तो ये चार फॉर्मूले के बेस पे हम लोग को कुछ प्रैक्टिस सेट्स दिए हुए हैं, उसके क्वेश्चंस हमें सॉल्व करने। तो मैं सीधा आपको लेके चलता हूं हमारे पहला प्रैक्टिस सेट जिसका नाम है दोस्तों practice set number 16.1 of this particular chapter. तो इसके अंदर टोटल चार क्वेश्चन है, चार में से तीन क्वेश्चन मैं आपको स्टार्टिंग के कराने वाला हूं एंड बाकी का चौथा एग्जाम्पल आप लोग के लिए होमवर्क रहेगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना, आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है क्योंकि अभी हम लोग रियल एग्जाम्पल्स को सॉल्व करने वाले हैं। ओके, तो चलो इसको फटाफट से रफ कर लेते हैं, फिर हम लोग लेके चलते हैं आपको सीधा सीधा हमारे प्रैक्टिस सेट की तरफ। उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज यहां पे क्लियर हो रही होगी, ठीक है। हेडिंग डाल देंगे सबसे पहले हम लोग, क्या हेडिंग है, प्रैक्टिस सेट नंबर 16.1, और आप सभी को पता है कि हम हेडिंग डालते हैं हमारे मार्कर से, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग हेडिंग डाल देंगे, ओके, प्रैक्टिस सेट नंबर 16.1, ठीक है। ये सबसे पहला हमारा प्रैक्टिस सेट है। इसमें चार क्वेश्चंस दिए हुए, जैसे मैंने बोला, तो वन बाय वन इसको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि क्या है ये क्वेश्चंस, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चंस आप देखोगे अपने सिलेबस के अंदर, अपने बुक के अंदर आप देख सकते हो। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हमें दिया हुआ है वो है find the volume of a box. यहाँ पे क्लियरली उन्होंने बोल के रखा है कि हमारा जो पहला क्वेश्चन है उन्होंने क्लियर कट बोल के रखा है कि आपको निकालना है बॉक्स का Volume, जिसमें आपको लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट दिया हुआ है वो बॉक्स का। तो बॉक्स यानी क्या होता है, क्यूबॉइड होता है, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीज सबसे पहले दिया हुआ है, लेंथ एल दिया हुआ है, तो उस बॉक्स का जो लेंथ है वो 20 दिया हुआ है, चलो ठीक है, 20 क्या दिया हुआ है, ठीक है। फिर आपको बी दिया हुआ है यानी ब्रेड्थ दिया हुआ है उस बॉक्स का, जो कि है आपको 10.5, एंड उसके बाद एक और वैल्यू आपको दिया हुआ है जो कि है हाइट, उस बॉक्स का जो हाइट है वो 8 सेंटीमीटर हमें इतना दिया हुआ है, ठीक है। तीन चीज आपको दिया हुआ है, that is 20 centimetre, 10.5 centimetre and height जो है आपका 8 सेंटीमीटर। एल बी एच, हमेशा सीक्वेंस याद रखना आप लोग। सबसे पहला जो दिया रहता है वो लेंथ रहता है, दूसरा जो दिया रहता है वो ब्रेड्थ होता है, और तीसरा जो होता है वो हाइट होता है। ये तीन चीज आपको दिया हुआ है, तो लेंथ, ब्रेड्थ एंड हाइट, ये तीन चीज आपको दिया हुआ है। ओके, आपको निकालने क्लियरली यहाँ पे बोल दिया है कि फाइंड द Volume, तो Volume आपको निकालना है तो सीधा सीधा आपको क्या करना है, फॉर्मूला डाल देना है, दैट इज Volume ऑफ क्या है ये बॉक्स, यानी क्या होता है, क्यूबॉइड होता है। तो आपको लिख देना है कि Volume of cuboid is equal to क्या होता है फॉर्मूला, अभी अभी हमने देखा था Volume of the cuboid is nothing but एक फॉर्मूला था हमारे पास जो कि था, अ, लेंथ, ठीक है, जो कि था length multiply by breadth multiply by height. कोई भी क्यूबॉइड का Volume निकालने का फॉर्मूला होता है length multiply by breadth multiply by height, बस तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो लेंथ कितना है 20 है, ब्रेड्थ कितना है 10.5 और मल्टीप्लाई बाय हाइट यानी 8। ये तीनों को आपस में आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो आपका फाइनल आंसर जो आ जाएगा, जो कि मैंने ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है, वो आ रहा है 1680। यूनिट है सेंटीमीटर, तो Volume क्या बन जाता है सेंटीमीटर क्यूब, ये हो जाएगा आपका Volume वी, ठीक है, ये आपने निकाल लिया। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल था, बहुत ही स्वीट एग्जांपल, और ऐसे एग्जांपल्स अगर आपके एग्जाम में पूछेंगे तो आप डेफिनेटली उसको सॉल्व कर पाओगे, इतनी मेरी गारंटी है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले एग्जांपल की तरफ। ये था हमारा पहला एग्जांपल। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करेंगे, इसमें क्या दिया हुआ है, इसको रफ कर लेते हैं फटाफट से। ओके ओके, क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है, हेडिंग डाल देते हैं, आप देख सकते हो अपने बुक के अंदर क्वेश्चन नंबर 2 क्या दिया हुआ है। ठीक है, ओके, ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2, अगर मैं इसकी बात करूं क्वेश्चन नंबर 2 की, जो कि दिया हुआ है क्यूबॉइड शेप। क्या बोला है, क्यूबॉइड शेप, ऑलरेडी उन्होंने बोल के रखा है क्यूबॉइड शेप्स क्या है, सोप है। सोप यानी क्या होता है, साबुन, वो दिया हुआ है आपको, उसका Volume हमें दिया हुआ है, यानी कि एक चीज हमें ऑलरेडी उन्होंने बोल के रखा है कि Volume जो है साबुन का, ठीक है ना, साबुन यानी सोप, और वो भी किसका है, क्यूबॉइड शेप का दिया हुआ है। ठीक है, ये हम लोग को याद रखना है। तो Volume दिया हुआ है कितना, 150 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है ना, 150 सीसी लिखा हुआ है, सीसी यानी सेंटीमीटर क्यूब होता है, ये आपको पता होना चाहिए। फाइंड इट्स थिकनेस, हमें क्या पूछा है, थिकनेस निकाल के दिखाओ। तो आपको एक चीज बता दूं दोस्तों कि कोई भी बॉक्स के अंदर या फिर कोई भी रेक्टेंगुलर शेप या फिर कोई भी क्यूबॉइड शेप का जो ऑब्जेक्ट होता है उसका थिकनेस का मतलब होता है उसका हाइट। तो आपको हाइट जो है निकालना है, यानी थिकनेस आपको निकालना है, ये चीज आपको बोला हुआ है। एंड साथ ही में इसमें दो चीज दे के रखा है उन्होंने कि लेंथ का जो वैल्यू है वो 10 सेंटीमीटर है, यानी कि लेंथ इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर उन्होंने देखा है, और ब्रेड्थ का जो वैल्यू है 5 सेंटीमीटर वो उन्होंने दे के रखा है, 5 सेंटीमीटर। ये दो चीज उन्होंने क्या हुआ है, दे के रखा हुआ है। ओके, अगर मैं इसकी बात करूं यहां पे, ये हम लोग को Volume दे के रखा है, इन्होंने थिकनेस पूछा है। अब सिंपल सा फंडा ये होता है कि जब Volume हमें दे के रखा है तो we know the formula for Volume. कोई भी क्यूबॉइड यानी सोप क्या होता है, साबुन जो होता है वो बॉक्स शेप में होता है, यानी क्यूबॉइड शेप में होता है। तो Volume ऑफ क्यूबॉइड जो है वो हमें पता है क्या होता है दोस्तों, L multiply by B multiply by H, ये हमें फॉर्मूला पता है। अब वॉल्यूम तो मुझे पता है, तो वॉल्यूम की जगह पे मैं उसका वैल्यू लिख सकता हूं जो कि है हमारे पास 150, ठीक है। लेंथ कितना है हमारे पास 10 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ कितना है 5 और हाइट कितना है हमारे पास नहीं दिया है, हाइट ही तो हमें निकालना है, यानी हाइट मतलब थिकनेस ही तो निकालना है हमें, करेक्ट है। उसका उसका जो कितना थिकनेस है, कितना मोटा है वो साबुन, वो हमें निकालना है। उससे वो कैसे पता चलेगा, हाइट निकाल के, तो बहुत सिंपल है। तो यहाँ पे देखो टेन इंटू फाइव जो है वो फिफ्टी हो जाएगा और फिफ्टी जब इधर आ जाएगा तो ये वन फिफ्टी के नीचे आ जाएगा, तो वन फिफ्टी डिवाइड बाय फिफ्टी हो गया, इज इक्वल टू एच इधर अकेला बच जाएगा। तो ये जीरो जीरो कैंसिल, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यानी कि आपका एच का जो वैल्यू आ रहा है वो सिंपली कितना आ रहा है दोस्तों, H is equal to three centimetre, यानी कि जो थिकनेस था साबुन का वो कितना होगा, तीन सेंटीमीटर का होगा लगभग इतना, ठीक है, तीन सेंटीमीटर का साबुन होगा। तो इससे आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो दोस्तों कितना इजी एंड सिंपल एग्जांपल आपके प्रैक्टिस सेट में दिए हुए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ऐसे एग्जांपल्स अगर एग्जाम में आपके आएंगे तो डेफिनेटली आप इसको आराम से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन भी खत्म। अब चलते हैं हमारे तीसरे एग्जाम्पल की तरफ, जो कि थोड़ा सा अलग एग्जाम्पल है, दैट्स वाई इसको भी हम सॉल्व करा देते हैं। फिर फोर्थ एग्जाम्पल आपको मैं होमवर्क देने वाला हूँ। थर्ड एग्जाम्पल क्या है इसको देख लेते हैं फटाफट से, ओके। तो ध्यान से देखना, आपको हर एक चीज यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। थर्ड एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं हम लोग, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, ओके। हो गया हमारा board rough and we are writing our third example, ठीक है। तो थर्ड एग्जांपल क्या है यहाँ पे उसकी बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री सबसे पहले मैं आपको मैं क्वेश्चन बता दूं क्या दिया हुआ है। How many bricks of length 25 centimetre, breadth 15 centimetre and height 10 centimetre are required to build a wall of length 6 metre, 2.5 metre and 0.5 metre. यानी कि ये आपको इतने सारे चीज दिए हुए हैं। आपको क्वेश्चन ये पूछा है कि एक दीवार है, ठीक है ना, आपको एक दीवार बनानी है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि हम जब भी घर बनाते हैं, बिल्डिंग बनाते हैं, तो उसमें दीवार बनाते हैं, यानी वॉल वॉल बनाते हैं, ठीक है ना। तो वो वॉल कैसे बनता है, ईंटे को हम एक के ऊपर एक रखते हैं, एक ईंटा उसके बाजू में एक ईंटा, ब्रिक्स को हम लोग अरेंज करते हैं तभी बनता है, ये सभी को पता है आप लोग को, ठीक है ना। अब ये हम लोग को क्वेश्चन ये पूछा है कि अगर मुझे एक वॉल बनाना है, वॉल जिसका हमें लेंथ 6 मीटर दिया है, हाइट टू पॉइंट फाइव दिया है और ब्रेड्थ 0.5 मीटर दिया है, तो हमें कितने ईंटें ऐसे लगाने पड़ेंगे, तो ये हमें निकालने बोला है। तो बहुत सिंपल है, सबसे पहले जो हमारे पास वैल्यू अवेलेबल है वो लिख लेते हैं। तो ईंटे के लिए फॉर ब्रिक्स, ईंटे के लिए हमें क्या डायमेंशंस दिए हुए हैं। ईंटे के लिए अगर मैं बात करूं, इसमें जो ईंटा है हमारा लेंथ उसका दिया हुआ है, यानी कि मैं L1 मान लेता हूं, लेंथ ईंटे का L1 मान लेता हूं। तो L1 हमें दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है दोस्तों, L1 दिया हुआ है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर उसका जो ब्रेड्थ है यानी B1 मान लेता हूं, उसके लिए ब्रिक का है तो B1 मान लेता हूं, वो 15 सेंटीमीटर दिया हुआ है। और उसके बाद हाइट की बात कर लेता हूं, H1 मान लेता हूं, तो H1 जो है वो 10 सेंटीमीटर हमें दिया हुआ है, ठीक है। ये तीन चीज हमें दिया हुआ है, that is L1, B1 और H1 10 सेंटीमीटर, ये हमें इतना दे दिया, ओके। अब एक और चीज इसमें दिया हुआ है, हमें बोला है कि अगर मुझे वॉल बनाना है यानी कि एक दीवार बनानी है तो दीवार कितनी होनी चाहिए, उसका लेंथ हमें दिया हुआ है L1, सॉरी L2 हो जाएगा ना, ये L1 है तो ये L2 हो जाएगा। तो L2 जो दिया हुआ है यानी लेंथ ऑफ द वॉल हमें दिया हुआ है 6 मीटर, तो सिक्स मीटर हो जाएगा दोस्तों। तो एक लॉजिकल थिंकिंग ये आता है कि सिक्स मीटर है तो मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो एक और स्टेप आ जाएगा जिसमें हम लोग मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे, तो वो हम लोग निकाल सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जो वैल्यू दिया हुआ है वो लिख लेते हैं। वैसे लेंथ जो है आपका वॉल का एल टू जिसको माना छह मीटर दिया हुआ है, वैसे ही वो वॉल का बी टू यानी कि उसका ब्रेड्थ कितना है वो भी हमें दिया हुआ है टू पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। एंड तीसरा चीज उसका एच टू यानी हाइट जो है वॉल का वो हमें दिया हुआ है जीरो पॉइंट फाइव मीटर। ये इतने सारे चीज हमें दिए हुए हैं। अब मैं क्या करूंगा, एंड टू एंड ये वॉल का जो चीजें दी हुई है हमें वो मीटर में दी हुई है, हमें क्या चाहिए सेंटीमीटर में चाहिए रहती है हमेशा से, क्योंकि ये भी सेंटीमीटर में दिया है ना। तो इसको हम लोग मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। और एक चीज हमें पता है कि जब भी हमें मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होता है तो हम क्या करते हैं, उस चीज को मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं, क्योंकि हमको पता है कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो ये जो एल टू है आपका ये कितना हो जाएगा, छह मीटर यानी छह मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड यानी कि छह सौ हो जाएगा, छह सौ सेंटीमीटर। ये बी टू कितना हो जाएगा, two point five multiply by hundred, rough में साइड में करके देख सकते हो, two point five multiply by hundred is nothing but two five, twenty five, correct है, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, करेक्ट है, टू, टू करके देख सकते हैं ना हम लोग मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये आपको कितना हो जाएगा, B two two point five multiply by hundred, मेरे को डाउट आ रहा है दोस्तों, तो कितना हो जाएगा ये टू फिफ्टी हो जाएगा, सॉरी, ठीक है, ये कितना हो जाएगा टू फिफ्टी हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो टू फिफ्टी हो जाएगा, and L two B two हो गया। एंड उसके बाद एच टू की अगर मैं बात करूं तो जीरो पॉइंट फाइव मीटर दिया हुआ है, इसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ये फिफ्टी हो जाएगा, फाइव जीरो सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपने सभी ने क्या किया, सब, सभी को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया। अब आपका मेन फंडा यहाँ पे, मेन जो क्वेश्चन जो पूछा था आपको कि ऐसे कितने ब्रिक्स लगेंगे आपको कि इतना बड़ा आप दीवार बना सके, तो आपको क्या निकालना है, in short number of bricks निकालना है, कितने नंबर ऑफ ब्रिक्स लगेंगे। तो हमारा एक फॉर्मूला हो जाएगा, दैट इज अगर मुझे निकालना है नंबर ऑफ ब्रिक्स तो हम लोग कैसे निकालेंगे, number of bricks is equal to that is volume of wall, यानी कि आपका जो दीवार है उसका वॉल्यूम कितना है, उसको अगर हम लोग ईंटे के वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, उस चीज का नंबर ऑफ जो ब्रिक है वो हमें मिल जाएगा, ठीक है ना, वॉल्यूम ऑफ ब्रिक्स के डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ वॉल कितना हो जाएगा, हमको पता है कि कोई भी क्यूबॉइड का अगर मुझे वॉल्यूम निकालना है यानी length multiply by breadth multiply by height करना होता है, ठीक है, तो इसके लिए भी वो हो जाएगा, दैट इज वॉल के लिए हमने क्या माना है एल टू, यानी कि L two multiply by B two multiply by H two हो जाएगा, करेक्ट है। और ब्रिक के लिए हमने क्या माना है, ये वाला माना है, that is L one multiply by B one multiply by H one हो जाएगा, करेक्ट है। अब इसमें वैल्यूज डाल दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले L two multiply by B two multiply by H two, तो ये जो वैल्यू है डाल दो, यानी कि six hundred multiply by two fifty multiply by fifty, नीचे आ जाएगा डिवाइड में एल वन बी वन और एच वन। तो एल वन क्या है twenty five multiply by B one कितना है fifteen multiply by H one ten, ठीक है। अब इसको कैंसिल आउट कर दो, जो भी कैंसिल हो रहा है, तो आप देखोगे ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव टेन जा कितना हो जाएगा टू फिफ्टी, ये कैंसिल हो गया, ये टेन और ये टेन कैंसिल हो जाएगा, फिर फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा होता है सिक्सटी और ये जीरो, फोर्टी हो गया, कैंसिल हो गया ये पूरा। तो क्या बचेगा फोर्टी और ये फिफ्टी, नीचे सब कैंसिल हो गया, तो फोर्टी मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी आपका कितना आंसर आ जाएगा आपका आ जाएगा लगभग 2000, ठीक है ना। फोर फाइव ट्वेंटी होता है तो 2000 हो गया, तो 2000 ब्रिक्स आपको लगने वाले हैं। यानी कि आपको जो क्वेश्चन पूछा था कि टोटल नंबर ऑफ ब्रिक्स कितने लगेंगे, आपने निकाल के दिखा दिया कि अगर मैं ये चीज सॉल्व करूंगा तो मुझे टोटल नंबर ऑफ ब्रिक्स लगेंगे 2000, यानी कि इतने बड़े वॉल को बनाने के लिए मुझे कितने ईंटें की जरूरत है, 2000 ईंटें की जरूरत पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 3 और उसी प्रकार आपको क्वेश्चन नंबर 4 भी दिया है, तो आपको ये क्वेश्चन नंबर 4 जो है मैं होमवर्क के तौर पर दे रहा हूं एंड उम्मीद करता हूं कि जरूर से आप लोग कर लोगे। और इसी के साथ हमारा जो प्रैक्टिस सेट नंबर 16.1 है ये होता है समाप्त। तो जल्द मिलेंगे हम आपके लिए एक और लेक्चर लेकर आ जाएंगे, जिसमें आपके लिए हम लोग इसके आगे का जो भी प्रैक्टिस सेट रहेगा और जो भी इंपॉर्टेंट, अ, कंटेंट रहेंगे वो आपको मैं बता दूंगा दोस्तों। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, हम हैं यहाँ पे, बस आपको हमारे वीडियोस रेगुलर देखते रहना है। तो आज के लिए इतना ही, जल्द आएंगे आपके सामने लेक्चर वीडियो लेके। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.